बीवी के नखरे और कुर्बानी के बकरे हमेशा ही महंगे पड़ते हैं। हमारे मामू मिर्ज़ा सुल्तान की क्या बात है, पहले अपनी बेगम के इंतहाई महंगे जूते खरीद लेंगे और फिर रोते फिरते हैं कि बीवी के जूते बहुत ही महंगे पड़ते हैं। हमारे नज़दीक तो वो बंदा भी कुर्बानी के दिनों में अहम हो जाता है जिसकी अकल घास चरने गई हो, क्योंकि ऐबदार जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। इसलिए मिर्ज़ा सुल्तान पहाड़ी बकरों की कुर्बानी से परहेज़ करते हैं। वजह ये बताते हैं कि पहाड़ों पर रहने का हक शाहीनों का है और जो बकरा शाहीनों की जायदाद पर काबिज़ हो उससे बड़ा ऐब क्या होगा। जिस तरह सिगरेट के एक तरफ शोला और दूसरी तरफ बेवकूफ़ होता है, इसी तरह कुर्बानी के दिनों में रस्सी के एक तरफ बकरा और दूसरी तरफ भी बकरा ही होता है। बकरा लेने से पहले कई बार इंसान को खुद बकरा बनना पड़ता है। ये बात कुर्बानी करने वाले लोग अच्छी तरह जानते हैं। सबसे पहले वास्ता पड़ता है बकरा फ़रोश से। वो अपने बकरों में इतनी खूबियाँ गिनवाते हैं कि बकरा ख़रीदने से ज़्यादा उसकी इज़्ज़त करने को दिल करने लगता है। ख़्वामख़्वाह ही बकरे को वज़ीर आज़म से भी ज़्यादा प्रोटोकॉल देने के लिए जहन में ख़यालात आने लगते हैं और कीमत सुनकर तो वाकई इंसान को अंदाज़ा हो जाता है कि एक बकरा किसी भी इंसान से ज़्यादा कीमती है। आप अच्छी तरह ठोक बजा नचा और टहला कर अपनी जमा पूंजी लुटा कर एक अदद बकरा ख़रीद लेते हैं। खुशी से घर को रवाना होते हैं तो सवारी वाला भी आपकी खाल उतारने को तैयार मिलेगा। ट्रांसपोर्टर किराया इतना बताएगा कि जैसे बस यही एक बकरा है जिसको ले जाने के लिए इतना ईंधन लग जाएगा कि एक शख्स के महीने भर की आमदनी खर्च हो जाएगी। जब आप बकरा घर ले आते हैं तो मोहल्ले वालों के अजीब अजीब सवालात का सामना रहता है। अरे भाई, ये मरियल सा बकरा कहाँ से ले आए? इस सवाल के बाद ही आपकी रही सही हिम्मत भी जवाब दे जाती है। बकरे की गिनवाई गई खूबियाँ खामियों में तब्दील होती नज़र आती हैं। अच्छा और उम्दा ख़ानदानी बकरा कोई अजीब सी ही चीज़ लगने लगता है। इसकी मैं मैं जो bakra mandi में एक सुरताल पैदा करती नज़र आती थी, यहाँ इंतहाई बकवास मालूम होती है। एक और दिल जला सवाल आप पर झलकता है, वाह भाई, कुर्बानी के लिए बकरा ख़रीद लिया, तुम्हारी जितनी आमदनी है इसमें तो ये मुमकिन नहीं, यकीनन कोई ऊपर की आमदनी है।
इस सवाल का जवाब देने से बेशतर ही आप बकरे पर नज़र डालते हैं और फिर वो हकारत से आपको देखने लगता है। अब इस सवाल का जवाब आप लाख कहते रहें कि साल भर कुर्बानी के लिए रकम जमा की है, मगर सवाल पूछने वाला यकीन नहीं करेगा। जैसे तैसे करके वक्त कटेगा और फिर ईद सर पर आ जाएगी और कसाई से भाव ताव में आपका ताव में आ जाना लाजिम अमर होगा। कसाई तो अपनी मर्ज़ी के ही दाम बताकर आपको दाम में लेने की कोशिश करेगा। भले से लोग आपसे मिलने के लिए वक्त लेने को तरसते हों, मगर यहाँ मामला उलट होगा। शायद इसी को कहते हैं ऊँट पहाड़ के नीचे आना। अल्लाह अल्लाह करके Bakra कुर्बान होगा। अब जिस रिश्तेदार के घर गोश्त भिजवाएंगे तो वो उस महंगे तरीन बकरे का गोश्त खाने के बजाय एसएमएस करके दूसरे अहबाब को आपकी चुगलियाँ करता फिरेगा कि बिल्ले जैसा Bakra काटा है और हमें छींचड़े और हड्डियाँ ही भेज दी। अब आप परेशान होंगे कि जो Bakra था ही मरियल, कुर्बान होने के बाद बिल्ले जैसा कैसा हो गया। इन तमाम मराहिल के बाहुस्न खूबी तय हो जाने के बाद एक मसला तो रह ही गया और वो मसला है खाल का मसला। जिस तरह Bakra ख़रीदना एक फ़न है, इस तरह खाल देना भी एक हुनर है, क्योंकि कुर्बानी आपको आखिरत के अज़ाब से बचाएगी और खाल सियासी तंजीमों के अज़ाब से। कराची वो शहर है जहां जानवरों की सबसे पहले जो चीज़ काटी जाती है वो खाल की पर्ची है। इन मसाइल से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बीवी के नखरे फिर भी सस्ते होंगे, मगर कुर्बानी के बकरे कितने ज़्यादा महंगे पड़ते हैं।